आज 9 अगस्त को उत्तर पूर्वी राजस्तान के उपर एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन बना हुआ है। इसके लवा मांसून ट्रफ लाइन भी राजस्तान के उत्तरी भागों से होकर गुदर रही है। इस सिस्टम के असर से पिछले दो दिनों से लगातार भरतपूर, जैपुर संबाग में भारी और केंकें अती भारी भारिस दरज की जा रही है। आज सबसे ज़्यादा भारिस दोसा जिले के महुआ में 195 अती भारी भारिस दरज की गई है। अब बात करें दिए आगामी दिनों में बारिश पूर्वानुमान की तो ये जो साइक्लोनिक सर्कुलेशन उत्तर पूरवी राजस्थान के ऊपर बना हुआ है ये अगले पांच-चार दिनों तक लगबग इसी छेतर के ऊपर बना रहेगा और इसी की इसी सिस्टम के असर से अगले एक सप्टा के दोरान पूरवी राजस्थान की अनेत भागों में मानसून सक्रिय रहेगा खास कर कोटा संभाग जैपूर भरतपूर और अजमेर संभाग के कई इलाकों में मध्यम तो कहिए तेज बारिस होने की संभावना बने रहेगी इस सिस्टम के असर से पूर बारिस भी रिपोर्ट हो सकती है इस सिस्टम के असर से उनकर सकते हैं कि अब भी अगले एक सप्टा के दोरान राजस्थान के कई लाकों में मानसून सक्रिय रहेगा और सामने से उपर बारिस होने की परिस्तेतियां बने होई